आज हम पढ़ने जा रहे हैं मैजिक ट्रांसलेशन इस्टूडेंट के सबसे बड़ी शमश्या जो प्रॉब्लम्स है वो है बटा ट्रांसलेशन तो दीकिए हम आपको एक मैजिक फॉर्मूला मैजिक फॉर्मूला के माद्यम से आज बड़ी से बड़ी सेंटेंस का ट्रांसलेशन हम आपको बताने जा रहे हैं देखे बटा आपके सामने बहुत सारे वर्ड लिखे हुए हैं उन सभी वर्ड को एक बार आप अपने माइंड में सोचे विजार कीजिए कि जो ट्रांसलेश जब भी आपको किसी सेंटेंस का ट्रांसलेशन बनाना हो तो यहां पर आप उस सेंटेंस में हूँ कौन कि यहां पर जो सब्जेक्ट है काम करने वाला है डूर है कौन है उस कौन को निकालो फिर उसके बाद में यहां से आपको लिखना है बेटा बनने वाला टेंस लिखना है उसके बाद में बनने वाली model यहां पर यह दी कोई होता है तो आप model हो यह तो tense होगा या फिर model होगा दोने में से एक होगा ओके फिर उसके बाद में बैटा यहां से आपको देना है web देनी है ओके यहां इस model के according वर्ब बनेगा वीवन और यहां tense यह दिया है तो helping whom का answer दे दीजे फिर यहाँ है how कैसे वो काम कर रहा है उसका answer दे दीजे why क्यों कर रहा है वो ये काम इसका answer दे दीजे where वो ये काम कहां कर रहा है आप इसका answer दे दीजे और when कब वो ये काम कर रहा है आप इसका answer दे दीजे यानि मैं कहूं तो बेटा आपके sentence का जब आप translation करोगे तो translation इसी form में होगा देखे मैंने आपके सामने हिंदी का एक बहुत बड़ा sentence लिखा है और आप एसे कई sentence यहाँ पर translation कर सकते हो क्योंकि मैंने इसका format का नाम ही दिया है magic translation देखे कैसे एक व्रद औरत पिछले पाँच वर्सों से जैपुर के मान सरोवर में एक छोटी सी दुकान के अंदर अपनी जीविका चलाने के लिए बिना किसी publicity के आसपास की लोगों को अंग्रेजी सिका रही है ऐसा मैंने आपको एक sentence दिया और मैंने कहा आपको इसका translation करना है into English में आपको इसका English translation बनाना है तो देखे बेटा आपके सामने एक formula है उस formula की माद्यम से हम लोग English translation इसका बनाएंगे तो सीदे बेट जाएं आप सबी और देखिए जो आएं यहां translation बनता है वो ठीक है या नहीं देखे बेटा यहां से सबसे पहले कौन कौन शिका रही है एक व्रिद औरत तो क्या हो जाएगा यहां पर अपना English translation के लिए एक व्रिद औरत को इंग्लिस में कहा कहेंगे एन अल्ड वोमन ठीक है चलो जी कौन हो गया फिर उसके बाद में tense दीजिए मोडल तो नहीं है यहां पर क्योंकि देखी बेटा से रहा है से रही है से रहा है से रही है आपको मैंने latest tense बताया present perfect continues तो यहां पर क्या जाएगा यहां पर यह ओल्ड वोमन singular है तो क्या जाएगा बेटा has been फिर उसके बाद में मैं वर्ब दे दीजे मैं वर्ब क्या हो जाएगा वर्ब के साथ में यहां पर आएज जे लगाना है तो क्या बन जाएगा बेटा teaching तो क्या हो गया an old woman has been teaching यह who answer दे दिया tense or model आपने यूज कर लिया देखे बेटा वोट का answer भी आ गया कोई दिकत नहीं है किसी भी student को इसमें बिल्कुल चलो देखे बेटा उसके बाद में यहां से अपन बात करते हैं w h o m whom कि दे सिखा रही है ठीक है कि नहीं तो क्या लिखा आपने to the people p e o p l e people of nearby place देखे किंको यानि किंको आस पास के लोगों को किंको शिकाए जा रहा है यहां पर आस पास के लोगों को तो क्या लिखा मेंने to the people of nearby place आस पास की जितने भी इस्फान है उन पर रहने वाले जितने भी लोगँ है उन लोगों को यहां पर लिए सिकाई जा रही है तो देखे बिटा हो का आंसर मिल गया और उसके बाद में आपने टेंज मोडलिज कर लिया वर्क कर लिए वाट क्या कम ही दे लिया डबलो एचोंगों किसे आप दे दिया किसे बिटा टू अप नेरबाई प्लेसे अब उसके बाद में देखे बिटा आपके सामने यहां पर दिया हुआ है हाउ क्या दिया हुआ है हाउ केसे तो देखे बिटा केसे की बात करते हैं तो यहां पर देखे बिटा बिना किसी पबलिसिटी के तो क्या हो जाएगा बिटा यहां पर विधाउट एनी पबलिसिटी विधाउट एनी पबलिसिटी बिन किसी publicity के तो दिखें बटा किन को केसे और क्यों आप दिखें यहां तक के लिए हो गया वाई केसे सिखाई जा रहे है विदाउट एनी publicity के यानि कि अपन कहें बटा यहां बिना किसी publicity के English जो है पड़ाई जा रही है सिखाई जा रही है क्यों सिखाई जा रही है अब देखें क्यों काशन दिखें क्यों कांसे मिलेगा अपनी जीविकार चलाने के लिए तो क्या हो जाएगा यहां से अपने इसके क्या बोलते हैं पेटा लाइवलिहूड आजीविका को क्या बोलते हैं पेटा लाइवलिहूड और रनिंग हर लाइवलिहूड अपनी जीविका चलाने के लिए क्यों अपनी जीविका चलाने के लिए कहां पर कहां पर के बात करते हैं तो पेटा एक छोटी सी दुकान के यहां पर बहुत सारी कहां के आंसर मिलेंगे, मांसरोर भी है, जैपुर भी है, ठीक है, और एक छोटी सी दुकान भी है, तो जो छोटा इस्तान है, उसको पहले लिखे, फिर उससे बड़े वाला इस्तान, फिर सबसे बड़े वाला इस्तान को अपन लिखेंगे, जो छोटा इस्तान होगा add कर दीजिए, जो बड़ा इस्तान होगा in कर दीजिए, यह आपने position में पड़ा है, ठीक है बिटा, तो क्या हो जाएगा, inside, inside a small soft, inside a small soft, एक छोटी सी दुकान के अंदर, अब देखी बिटा, छोटा इस्तान होता है, add का use कर दो, ठीक है की नहीं, अब देखी चोटा इस्तान, add, यहाँ से आपको लिखना है, नीचे आपको दिखा दे जाएगा, नहीं देगा, add लिखा, मैं उपर से एक line यहाँ से guide कर देता हूँ, लिखे, add, कहाँ पर, उसके बाद में, मान्सरोवर, मान्सरोवर, ठीक है बिटा, अब देखे, मान्सरोवर कहाँ है बिटा, in जैपूर, यह वहर का answer हो गया, वहर के बाद में बिटा, कब, कब से, कब बाद बता रही है, कब, अब समय बताना है, तो देखी बिटा, यहाँ पर four or since का use होगा, क्योंकि आपने has been, have been, present perfect, continuous tense, for last five years, okay, तो चलो देखिए, आपके सामने, यहाँ पर English translation बन गया, और देखी बिटा, translation इतना पहतरीन बना है, कि किसी भी प्रकार का error इस sentence में आपके नहीं बनता, एक बार वापस से देख लीजिए, जब भी आपको किसी sentence का बिटा, translation करना होता है, तो आप इस format को अपना दीजिए, बड़े से बड़े sentence को आप लोग English translation कर दोगे, इसको मैंने magic formula कहा है, इसलिए आप सभी student इसके उपर discuss करना, try करना, क्या लिका हुआ है, सबसे पहले अपना बात करें, who, कौन, कौन सिखा रहा है, फिर उसके बाद में आप लोग यहाँ पर tense देदीजे, model देज आपको इंगलिस एक दम पर्फेक्ट होगा, ठीक है, हम फिर से आप कल एक फिर से एक नए topic लेकर के आपके सामने पस्तित होंगे, प्रेजेंट होंगे, आज के लिए thank you, जै हिंचे अबारत, ओके बटा, जै हिंच!